हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ chicken curry. एकदम कड़ाके की ठंड पड़ रही है हमारी तरफ़। आप लोगों की तरफ़ कैसे हो रही है? इस इतना ठंड में गर्मा गर्म हट स्पाइसी से chicken curry बनाना तो बनता ही है। चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने ये एक बड़े प्याज को काट रखा टुकड़ों में और तीन टमाटर का हम यूज़ करेंगे। साथ में ये अदरक, लहसुन, दो सूखी मिर्च। अब थोड़ा अदरक लहसुन थोड़ी ज़्यादा ही डाल रखा है मैंने क्योंकि ठंड है, इसको गर्माहट मिलती है अंदर से। अब कुछ मसाले ले रखे मैंने, देखिए कुछ खड़े मसाले भी है। साथ में मैंने छोटे से टुकड़े वो जायफल भी ले रखा है। जायफल इसकी तासीर बहुत गर्म होती है और सर्दियों में इसे लेना बहुत अच्छा होता है। इस जायफल को आप ऐसे घिस के दूध में भी डालकर पी सकते हैं, अंदर से एकदम गर्मी मिलती है, ठंड लगने को भी नहीं मिलता। अब इसमें मैंने सारे सब मसाले को मिक्सी जार में डालकर इसको मैंने अच्छे से पेस्ट बना दिया। अब इधर कढ़ाई गर्म हो गई है, तीन बड़े चम्मच के करीब सरसों के तेल मैंने डाल के अच्छे से इसको गर्म कर दिया। अब इसमें थोड़े जीरे के चटकाए, अब ये थोड़े तेज़पत्ता, थोड़ी ये दालचीनी और दो तीन लौंग को मैंने इसमें डाल के थोड़ी देर मैंने एक दो सेकंड के लिए भून लिया। और साथ में मैंने प्याज मैं कम ही यूज़ करती हूँ और आप लोगों को प्याज ज़्यादा अच्छा लगता है तो प्याज थोड़े ज़्यादा भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैं ग्रेवी नहीं बना रही, करी बना रही हूँ तो मैंने एक ही प्याज का यूज़ किया है। अब प्याज का अच्छे से कलर चेंज होने तक भून लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ हल्दी और ये कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। अब साथ में मैं डाल दूँगी चिकन को बढ़िया से मैंने धो धा के रख लिया था पानी निथरने के लिए। अब इसको हम इसमें डालकर इसको हम अच्छे से इसमें भून लेंगे। इसको पहले बढ़िया से चला लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डालकर, ये तो स्वाद अनुसार नमक डालकर इसको हम 10-15 मिनट के लिए ऐसे खुले में हम भून लेंगे। बढ़िया से फ्राई हो जाएगी अच्छे से। 10-15 मिनट हो गई है। अब इसमें मैं जो ये मसाले के पेस्ट बना रखा था उसको भी इसमें डाल दूँगी। अभी जो भी जार में बचा हुआ मसाला इसमें भी थोड़ा पानी डालकर अच्छे से डाल देंगे, मसाले का हम वेस्ट नहीं करेंगे। और साथ में इसी साथ साथ में मैं डाल दे रही है कटा हुआ टमाटर। कटा हुआ टमाटर डाल के इसको अच्छे से भून के चाहे तो आप इसमें थोड़े से पानी और रख सकते हो। अब अब हम इसको ढककर पकाएँगे बीस पच्चीस मिनट के लिए। बीच बीच में चलाते रहना इसे। देखिए पाँच मिनट हो गई है। अब इसके खोल खोल के मैं पाँच पाँच मिनट में इसको खोल खोल के इस तरह चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम में इसको हम पकने छोड़ देंगे, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए चिकन। देखिए अब इतना हुआ, इसके पानी सूख गए, चिकन पक गया हमारा अच्छे से। अब एक दो मिनट के लिए फिर से हम इसको ढक देंगे, थोड़ी और अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। देखिए हो गया हमारा चिकन बढ़िया। अगर आपको चिकन ग्रेवी खानी है तो ऐसे ही रहने दीजिए, चिकन पक गया बढ़िया है। मुझे बना रही, मैं बना रही हूँ chicken curry. देखिए chicken curry बनाने के लिए इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया। आप लोगों को जितना आपको चाहिए उसी हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं इसमें। अब मैंने ये धनिया के डंडल अलग और पत्ते अलग कर रखा है। पहले अब हम इसमें धनिया की डंडल डाल देंगे पहले। इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, खुशबू भी बहुत अच्छा आता है धनिया की डंडल से। ज़रूर डाल लीजिएगा ये धनिया की डंडल। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक आपने पहले भी डाल रखा है। अब इसमें अब ऊपर से डाल दे रही मैं ये चिकन मसाला। चिकन मसाला डालकर इसको थोड़ी देर उबलने देंगे। साथ में अब हम डाल देंगे ऊपर से ये हरा धनिया। इसको डालकर हम एक दो मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ देंगे ढककर। देखिए बढ़िया से उबाल आ गई हमारे chicken curry बनकर एकदम रेडी हो गई है। गर्मा गर्म चावल के साथ बहुत मज़ा आता है दोस्तों ये। सर्दी के मौसम में एक बार बनाना तो बनता ही है। एक बार ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही यम्मी बनकर तैयार होती है ये। अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर लिख लीजिएगा दोस्तों। और मुझे लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।